अमेरिकी राश्रुपती चुनाव में जोरदार बहुमत से जीतने वाले जो बाइडन 20 जन्वरी को अमेरिका के नए राश्रुपती के तौर पर शपत लेने वाले हैं। वो अमेरिका के 46 वे राश्रुपती होंगे। बाइडन के साथ वोईस प्रेसिडेंट कमला हैरिस भी शपत लेंगी। बाइडन का शपत ग्रहन बेहत जादा सुरक्षा चिन्ताओं के बीच हो रहा है। आपको बता दें कि 6 जन्वरी को यूस कापिटल बिल्डिंग पर ट्रम्प समर्थ को ने हमला कर दिया था जिसे अमेरिका में जम कर हंगाम हुआ। चलिए आपको बताते हैं कि शपत ग्रहन का पूरा शेडियूल है क्या। इवेंट इस्थानी समय के अनुसार सुबह 10 बजे शुरू होगा। बाइडन और हैरिस के शपत लेने के बाद नव निर्वाचित राश्रुपती का उद्गाटन संबोधन होगा। अपने संबोधन में बाइडन अगले चार सालों के राश्रुपती कारेकाल का विशन बताएंगे। वो कोविड-19 से जंग, अमेरिके एकिनॉमिक को मजबूत बनाने और राश्रु की एकता को बनाये रखने के लिए अपनी योजनाओं पर रोश्नी डालेंगे। शपत ग्रहन के बाद अमेरिका की लंबे वक्त से चली आ रही परंपरा, पास इन रिव्यूज निभाई जाएगी। इसमें अमेरिकी मिलेटरी अपने नए कमांडर इंचीफ को शक्तियों का शांती पुर्वक ट्रांस्फर करेगी। इवेंट में नए अमेरिकी राष्रपती और उनकी पतनी, नए वाइस प्रसिडेंट और उनके पती भी शामिल होंगे। जो बाइडन को वाइट हाउस के लिए प्रेसिडेंशल स्कॉर्ट दी जाएगी, जो अमेरिकी सेना की सभी शाखाओं का प्रतिनिधित्व करेगी। आधिकारिक सरिमनी अमेरिका में परेड निकालने के साथ समाप्थ हो जाएगी। इस परेड में अमेरिका के विभिने समुदाय रहते हैं और परफॉर्म करते हैं। इसका टेलिविशन पर सीधा प्रसारण भी किया जाता है। 20 जनवरी का दिन 90 मिनट के बोनस प्राइम टाइम प्रोग्राम सालिब्रेटिंग अमेरिका के साथ खत्म होगा। इसे टॉम हैक्स होस्ट करेंगे और प्रोग्राम में बाइडन और हैरिस के साथ बातचीत शामिल रहेगी। अमरुजला.com